ये तो बस एक मजाक ही था। इतना भी हक नहीं है कि हमारा जीजू पे। हम यहाँ से चले जाएं। इतने छोटे से मजाक पे तुम हमें घर से निकालना चाहती हो।
वेदांत और स्वरा की शादी हो गई और यहाँ पर भी गृह प्रवेश में हमने देखा ही था कितना बड़ा नाटक हो जाता है। यहाँ वो शीशा रख देती है उसके पैरों के नीचे और शीशे के ऊपर ही वो भाई अपने एक एक
शादी का रिश्ता कोई मजाक नहीं होता। कोई हमारे सुहाग पे नजर डाले इसे हम माफ नहीं करेंगे।
स्टेप करके गृह प्रवेश कर रही होती है और खून निकल जाता है। अब खून जैसे ही निकलता है ना तो वेदांत देख लेता है और वेदांत को समझ में नहीं आता कि ये किसने किया है और अचानक से उसको गोद में उठा के भी गृह प्रवेश तो पूरा हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर कोयल और ध्वनि का जो प्लान होता है वो फेल हो जाता है। उनको लग रहा था कि भाई ये गृह प्रवेश कर ही नहीं पाएगी, इसके पैरों में शीशा चुभेगा और ये बीच में ही रुक जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। और फिर वेदांत ना उसके पैरों पे पट्टी वगैरह कर रहा है, शीशा निकाल रहा है और यहाँ पर जो रुद्र है ना उसको गुस्सा आ रहा है। अब रुद्र कहता है ये किसने किया है, किसकी इतनी मजाल है, और यहाँ पर कोयल को बोलता है कि कोयल तुम्हारी जिम्मेदारी थी ना, तो कोयल भाई एकदम हक पका जाती है कि क्या बोलूं, और यहाँ पर नौकरानी के ऊपर वो सारा इल्जाम लगा देती है। अब नौकरानी को बुलाते हैं और नौकरानी तो बोलती है कि मेरे को नहीं पता किसने किया है यहाँ पर, और यहाँ पर घुमा फिरा के जो कोयल होती है ना उस पर ही गुस्सा करने लगती है और बोलती है कि तुमने किया है और तुम्हें अब मैं अब नौकरी से निकाल दूंगी। लेकिन यहाँ पर जो स्वरा है वो रोक लेगी और बोलेगी नहीं इसमें इनकी कोई गलती नहीं है, ये लोग तो गरीब लोग हैं और कोई बात नहीं, गलती से अगर हो गया। अब ये सारी चीजें देख के ना सब लोग बड़, सब लोगों को बड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ पर कि इसका नेचर कितना अच्छा है, लेकिन यहाँ पर वहीं कोयल और ध्वनि को बहुत गुस्सा आ रहा है, बहुत जलन हो रही है। उनको तो लग रहा था कि शायद भाई गृह प्रवेश पूरा नहीं होगा और कुछ ऐसा अंधविश्वास टाइप हो जाएगा कि भाई गृह प्रवेश नहीं कर पा रही है तो शायद यहाँ पर शादी टूट जाएगी, लेकिन ऐसा नहीं होता है। वहीं हम देख रहे हैं कि भाई अब सुहाग रात की बारी है और यहाँ पर सुहाग रात में ध्वनि पहुंच जाएगी स्वरा की जगह। होता यह है कि यहाँ पर कोयल और ध्वनि फिर दोबारा से एक नई चाल चलते हैं और यहाँ ध्वनि जो होती है वो तो पहुंच जाती है उसी के गेटअप में यहाँ पर उसके रूम में वेदांत के, और जो स्वरा है ना उसको भाई यहाँ पर भगवान की माला जपने के लिए छोड़ दिया। यहाँ पर, यहाँ पर कोयल और उसकी जो भाभी है वो ये बोलते हैं कि भाई हमारे यहाँ ना सुहाग रात से पहले एक माला जपी जाती है अम्बे माँ की एक सौ आठ बार, तो तुम पहले वो कर लो उसके बाद जाना वेदांत के पास। यहाँ पर वो माला जप रही होती है और इस चीज का फायदा ध्वनि उठा लेती है और ध्वनि पहुंच जाती है वेदांत के पास स्वरा बनकर। और यहाँ पर भाई वेदांत जैसी उसका घूंघट उठाएगा तो पता लगेगा अरे ये तो स्वरा नहीं ध्वनि है।